हाय फ्रेंड्स, मैं विकास और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Befikre. और जैसा कि आपको पता है कि आज है फर्स्ट ऑफ सितंबर और आज से Vehicle Ownership Transfer आप लोग कर सकते हैं by using a Sahel app. Yes, so आज की इस वीडियो में इसी चीज़ को डिस्कस करेंगे और आपको Sahel app पे लेके चलेंगे और आपको दिखाएंगे कि कौन-कौन से स्टेप फॉलो करके आप Sahel app से अपनी अगर गाड़ी बेचना चाहते हैं तो किस तरीके से बेच सकते हैं और जो गाड़ी का जो ट्रांसफ़र है ओनरशिप का वो भी कैसे कर सकते हैं। तो ये बहुत ही, अ, ज़बरदस्त वीडियो होने वाली है। बट, अ, वीडियो स्टार्ट करने से पहले ये बोलना चाहूँगा, चैनल को अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं करता सब्सक्राइब कर दे, बेल नोटिफिकेशन जरूर दबा दे जिससे कि हमारी सारी वीडियो आपको मिल जाए। और अगर आप, अ, कमेंट जितना भी करते हैं प्लीज़ हमेशा जो कमेंट कीजिए न्यू कमेंट्स कीजिए, because comment के नीचे कमेंट जब अगर करते हैं तो वो कमेंट्स हमें नहीं मिल पाता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट, अ, चीज़ें थी जो मुझे आपसे डिस्कस करनी थी। चलते हैं स्क्रीन पे और आपको दिखाते हैं स्टेप बाय स्टेप कि किस तरीके से Sahel app पे ये होता है। तो चले मेरे साथ। तो सबसे पहले आप लोग Sahel app पे लॉगिन करेंगे तो आपको ये आपका डिफ़ॉल्ट स्क्रीन दिखेगा। अब आपके राइट हैंड साइड से सेकंड ऑप्शन जो सर्विस है उसे क्लिक करेंगे तो आपको जितनी भी सर्विसेज है वो सारी दिखने लगेंगी। ड्रॉप डाउन में ऊपर नीचे करने के बाद जो मैंने रेड कलर से सर्विस मार्क कर रखी है वो आप देख लीजिए, which is, uh, ministry of interior. इसको सेलेक्ट कर लेना है और इसे क्लिक कर लेना है। अब मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर के अंदर जब आप खोलेंगे तो आपके पास काफ़ी सारे ऑप्शन आ जाएंगे। तो आपको इसमें से ट्रैफिक सर्विस सेलेक्ट करना है। ये ऑप्शन लास्ट में से फोर्थ ऑप्शन है, तो नीचे से आप ऊपर की तरफ फोर्थ ऑप्शन पे देखेंगे तो ट्रैफिक सर्विस, आ, वाला ऑप्शन आपको मिल जाएगा और इसे क्लिक कर लेना है आपको। अब आपको ट्रैफिक सर्विस को क्लिक करना है तो वहाँ पर आपको ड्रॉप डाउन दिखेंगे चार। जो लास्ट वाला ड्रॉप डाउन है which is called transfer vehicle ownership, उसको क्लिक करना है। उसको मैंने पहले से ही अरबिक में रेड कलर का मार्क कर रखा है। और अब आप इस पेज पे आ गए हैं। इस पेज का नाम है व्हीकल ओनर ट्रांसफ़र और यहाँ से आप अपनी व्हीकल का जो ओनरशिप है वो दूसरे को ट्रांसफ़र करेंगे। यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन है कि जिसको भी ट्रांसफ़र कर रहे हैं वो 21 ईयर्स का होना चाहिए और अगर कोई भी फ़ाइन है दोनों पार्टी पे पर तो उसे पे कर दीजिए। अगर आपने बैंक से लोन ले रखा है इसके ऊपर तो ट्रांसफ़र नहीं हो सकता। और यहाँ पर ये भी बता रखा है कि ownership has the right to send one request. तो एक रिक्वेस्ट आपकी व्हीकल की, अ, प्राइस की आएगी और जो फीस आपको पे करनी पड़ेगी तो फाइव के डी की, तो ये दोनों आपको पे करना पड़ेगा।
और अब यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे टाइप ऑफ सर्विस। तो पहली सर्विस है सबमिट द एप्लीकेशन. अगर आपको एप्लीकेशन सबमिट करनी है ट्रांसफ़र ओनरशिप के लिए तो ये वाला सेलेक्ट करेंगे। कंप्लीट द ऑर्डर, कई बार क्या है कि आप सारी इन्फॉर्मेशन डाल के छोड़ देंगे और आप दोबारा वहाँ पर आके उसे कंप्लीट करना चाहते हैं तो ये वाला ऑप्शन करेंगे। या फिर अगर ट्रांसफ़र आपको कैंसिल करना है तो, तो थर्ड ऑप्शन, या फिर आपको खाली इंक्वायरी करनी है तो फोर्थ ऑप्शन करेंगे। और उसके बाद जो बटन है ब्लू कलर का वो ट्रैकिंग है, उसे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर आपको व्हीकल सेलेक्ट करनी है तो नीचे आपको नंबर प्लेट नंबर आ रहा होगा, तो मगर आपके नाम पर जितनी भी गाड़ियाँ हैं उसकी गाड़ियों की नंबर प्लेट यहाँ पर आ रही है, तो ड्रॉप डाउन से जो गाड़ी बेचनी है वो सेलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद जो नीचे बटन है ट्रैकिंग का उसे दबा देंगे। अब आ चुके हैं आप चूज़ अ न्यू ओनर। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, क्या आप गाड़ी बेचना चाहते हैं सेल या गिफ्ट करना चाहते हैं। अगर सेल करेंगे तो आपको पैसे मिलेंगे, गिफ्ट करेंगे तो कोई पैसा नहीं मिलेगा। नीचे उसके बाद आ रहा है न्यू ओनर सिविल आईडी, यहाँ सिविल आईडी नंबर उसका डाल के जो ट्रैकिंग वाला बटन है, जो नीचे बटन है उसे क्लिक कर देंगे आप। अब पिछली वाली स्क्रीन में आपने सेलेक्ट कर ली थी गाड़ी की वो नंबर प्लेट जिसे सेल करना था और न्यू ओनर का सिविल आईडी आपने यहाँ पे डाल दिया था। उसके बाद क्या होगा कि ये रिक्वेस्ट सबमिट की जाएगी और जो नया ओनर है उसके पास नोटिफिकेशन आएगा और उसे एग्री करना पड़ेगा कि वो पैसे ट्रांसफ़र कर रहा है और उसे पे करनी पड़ेगी इंश्योरेंस फीस। उसी टाइम पे ही जैसे वो ये कर देगा नया ओनर, उसी टाइम पे ही जो सेलर है जो बेच रहा है उसके पास भी नोटिफिकेशन आ जाएगा, confirmation the receipt of the payment, कि वो पैसे उसे मिल गए, गाड़ी के जो पैसे थे वो उसे मिल गए और साथ ही साथ जो ट्रांसफ़र फीस है वो भी पे कर दी गई है। ये दोनों उसे कंफर्म करना पड़ेगा। और जो नया बायर है उसके पास मैसेज में नोटिफिकेशन में आएगा, वो डाउनलोड कर सकता है न्यू इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल लाइसेंस। उसके लिए डाउनलोड करने के लिए उसे अपना डिजिटल वॉलेट यूज़ करना पड़ेगा, जिसे यूज़ करने के लिए उसके पास माई Kuwait आईडी होनी चाहिए। तो वो अगर उसके पास माई Kuwait आईडी है तो अपने आप ही वो उसमें डाउनलोड कर सकता है और वहाँ उसको वो यूज़ कर सकता है कहीं पर भी। सो, दोस्तों अब तो आपको समझ आ गया होगा कि एक और चीज़ डिजिटलाइज हो गई है। With the help of a Sahel app आप अपनी व्हीकल की ओनरशिप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अगर आप भी गाड़ी बेचने का या ख़रीदने का सोच रहे हैं, अब बेचना और ख़रीदना काफ़ी आसान हो चुका है। अब बिल्कुल डिजिटल तरीके से आप गाड़ी की ओनरशिप चेंज कर सकते हैं। So just follow the simple steps और आप आराम से इसको कर पाएंगे। अगर कोई प्रॉब्लम है और कहीं आप फंसते हैं तो प्लीज़ कमेंट करके बताएं, जितनी मदद हो पाएगी हम लोग पूरा करेंगे। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दे और साथ ही साथ बेल आइकन दबा दीजिए हमारी सारी नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आने का। तो चलिए अब वीडियो को ही ख़त्म करते हैं। साथ ही साथ आप हमारे इंस्टाग्राम को भी फॉलो कर सकते हैं। और जो दोस्त लोग जो हमसे बात करना चाह रहे थे वन टू वन और डिस्कस करना चाहते हैं, उनके लिए भी मैं जल्द ही एक नया प्लेटफॉर्म लेके आने वाला हूं जिससे वो वन टू वन मेरे से कॉल कर सकते हैं या फिर वीडियो कॉल कर सकते हैं और अपनी प्रॉब्लम को डिस्कस कर सकते हैं। तो उस प्लेटफॉर्म पे मैं अभी काम कर रहा हूँ, जैसे ही वो डेवलप हो जाता है आपके साथ वो प्लेटफॉर्म भी हाजिर किया जाएगा। तो चलते हैं, इस वीडियो को यहीं पे खत्म करते हैं। Bye bye.